तो गाइज आज हम बात करने जा रहे हैं उस हैमर के बारे में जो कि Marvel Cinematic Universe में है भी और नहीं भी। Mjolnir और मेरे account में पड़े पैसों में ज़्यादा फर्क नहीं है, वो कभी वहाँ होते हैं और ज़्यादातर वहाँ नहीं होते, पर आपके account में Amazon वाउचर हो सकता है। वीडियो को देखते रहें। तो Mjolnir Thor के पास Thor रैग्नारोक की शुरुआत तक रहा, फिर हेला ने उसे हंसते हंसते तोड़ दिया, फिर Mjolnir एंड गेम में Thor के पास वापस आया, जिसके बाद Captain America उसे वापस पास में ले गए और अब Mjolnir हमें अगली Thor movie Thor Love and Thunder में वापस दिखेगा और इस बात की श्योरिटी टाइका वाइटिटी हमें कॉमिक कॉन में पहले ही दे चुके हैं। तो गाइस मैं हूं अमन सिन्हा और आज हम बात करने जा रहे हैं Thor Love & Thunder में Mjolnir के वापस आने के बारे में। पर अपनी इस ऑसम वीडियो पर आगे बढ़ने से पहले बात करते हैं shopping की। हर वेबसाइट पर सेल ही सेल चल रही है, चाहे हम बात करें Amazon के ग्रेट इंडियन फेस्टिवल की, FlipKart के बिग बिलियन डेज की या आजियो और Myntra की सेल्स की। पर आप ऑनलाइन recharge और इन सेल्स पर भी डिस्काउंट कमा सकते हैं CashKaro के ऑरेंज बटन को दबाकर। Amazon, FlipKart, Myntra, Ajio, चाहे कोई भी ई कॉमर्स वेबसाइट हो, CashKaro आपको हर ऑनलाइन shopping पर बहुत बढ़िया cashback और रिवॉर्ड्स देता है, वो भी रियल कैश। description के लिंक से CashKaro पर account बनाओ और कोई भी वेबसाइट सेलेक्ट करो। जैसे मैं ऑरेंज बटन दबाकर सीधा Amazon पर पहुंच गया। अब यहाँ नॉर्मली shopping करने के बाद CashKaro account पे माई अर्निंग सेक्शन में मुझे cashback मिलेगा। अब इस cashback को या तो मैं सीधा अपने bank account में ट्रांसफर कर सकता हूँ या Amazon वाउचर में कन्वर्ट कर सकता हूँ। तो अभी description में दिए हुए लिंक को क्लिक करके CashKaro पर साइन अप करो, जहाँ मेरे लिंक से आपको पच्चीस रुपए इंस्टेंटली मिलेगा। ऊपर से साइन अप करने के बाद CashKaro से shopping करने पर आप में से पांच लोग जीत सकते हैं Amazon के दो सौ रुपये gift voucher. तो अब जब CashKaro जैसे ऑसम वेबसाइट की बात हो चुकी है तो स्पॉयलर्स का ध्यान रखते हुए चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि अभी Mjolnir कहाँ है। आखिरी बार हमने Mjolnir को देखा था Avengers एंड गेम में Captain America के पास, जो कि Mjolnir को वापस 2014 में एसगार्ड पर रखने गए थे। उससे पहले Thor रैग्नारोक में Mjolnir को हेला ने नॉर्वे में इस जगह पर तोड़ दिया था, तो उस हिसाब से Mjolnir के टुकड़े अर्थ पर ही हैं और शायद ही उन टुकड़ों को उठाकर नए एसगार्ड में रख दिया गया हो। पर असली सवाल यहाँ ये है कि क्या उस हैमर से ओडिन की इंचेंटमेंट हट चुकी है? अगर हाँ तो कोई भी उन टुकड़ों को उठाकर कहीं भी रख सकता है, अगर नहीं तो Thor ही उन्हें उठा सकता है। हालांकि एंड गेम में ऐसा दिखा नहीं कि किसी को भी उन टुकड़ों की पड़ी हुई थी। तो अब बात करते हैं लोकी के Mjolnir को लाने की। फिलहाल Mjolnir को मेन Marvel Cinematic Universe में वापस लाने के लिए किसी पर सबकी नजर है तो वो है लोकी। डिज्नी प्लस की लोकी टीवी सीरीज एक टाइम ट्रैवल शो है, जहां लोकी पास्ट में कई पॉइंट्स पर जाकर कई Mjolnir के कांटेक्ट में आ सकता है। हालांकि यहाँ बस एक ही प्रॉब्लम है, लोकी कितना ही पावरफुल हो जाए वो Mjolnir को नहीं उठा सकता। पर अगर किसी दूसरी टाइमलाइन का Thor उसकी तरफ Mjolnir फेंके तो वो उस Mjolnir को टेसरेक्ट की मदद से टेलीपोर्ट जरूर कर सकता है। और सही मायने में मुझे भी यही लग रहा है कि लोकी सीरीज का एंड Mjolnir और लोकी के एमसीयू मेन टाइमलाइन में वापस आने से होगा। पर अब जब दूसरे टाइमलाइन या दूसरे यूनिवर्स के Mjolnir की बात हो ही रही है तो अब नजर डालते हैं जेन फॉस्टर पर। Marvel Comics की सीक्रेट वॉर्स इवेंट के दौरान जब यूनिवर्स 1610 खत्म हो जाता है तो उस यूनिवर्स के अल्टीमेट Thor का हैमर पहुंचता है यूनिवर्स 616 के ओल्ड एसगार्ड में, जहां जो भी उस हैमर को उठाने की पावर रखता है वो कहलाता है वॉर Thor. इन्फिनिटी वॉर में Thor का नया हैमर स्टॉर्म ब्रेकर इंस्पायर्ड था इसी अल्टीमेट Thor के हैमर से, पर वॉर ऑफ द रियल्म्स के इवेंट के दौरान वो हैमर तबाह हो जाता है। हालांकि तब जेन फॉस्टर उसके हैंडल को पकड़ती है और उसकी वर्दीनेस से उस हैमर के टुकड़े वापस जुड़ जाते हैं। ऐसा ही सेम नज़ारा हमें एमसीयू में भी देखने को मिल सकता है, जहां जेन उस टूटे हुए म्योलनिर के हैंडल को पकड़ के अपने वर्दीनेस से म्योलनिर को वापस ठीक कर दे और बन जाए माइटी Thor. हालांकि अभी भी एक और पॉसिबिलिटी है Mjolnir के वापस आने की। हाल ही में एक ज़बरदस्त फैन थ्योरी सामने आई थी कि Captain America का Mjolnir के वापस आने से कुछ लेना देना हो सकता है। तो बेसिकली कैप Mjolnir को वापस उसकी जगह पर रखने गए ताकि बाद में हेला उसे तोड़े, Thor को स्टॉर्म ब्रेकर मिले, वो वकांडा आए, इन्फिनिटी वॉर के इवेंट्स पूरे हों और एंड गेम में सब ठीक हो जाए। तो हैमर का वापस आना ज़रूरी है, पर फिर जेन फॉस्टर के हाथों उसका हैमर कैसे आएगा? इसका जवाब सिंपल है, Captain America हैमर को स्विच कर देंगे एक फेक हैमर से। पर कैसे? तो इसका जवाब ये हो सकता है कि Captain America Thor रैग्नारोक के इवेंट से पहले जाएंगे डॉक्टर स्ट्रेंज के मैंशन में, जहां वो Mjolnir को स्विच कर देंगे। शायद इसीलिए हेला इंचेंटमेंट के बावजूद भी Mjolnir को तोड़ पाए और तब बूढ़े Captain America Thor Love and Thunder की शुरुआत में जेन फॉस्टर को Mjolnir दे, वही बोलते हुए जो उन्होंने सैम को बोला था कि शायद ये तुम्हारा है। अब मैं जानता हूं कि यहाँ कई सारे प्लॉट होल्स हो सकते हैं और मैं चाहूँगा कि आप कमेंट्स में उन प्लॉट होल्स को डिस्कस भी करें, पर बात यहाँ ये भी है कि जेन फॉस्टर बिना Mjolnir के माइटी Thor कैसे बनेगी। इन सब के साथ मैं चाहूँगा कि मूवी में हमें वॉर Thor की स्टोरी भी ज़रूर दिखे, क्योंकि वो बहुत औसम है। तो गाइज ये थी video Thor Love and Thunder में Mjolnir के वापस आने के बारे में। रिसेंटली एक फैन ने नोटिस किया कि जब कैप Mjolnir को बुलाते हैं तो वो Mjolnir को कैच करते टाइम अपने हाथ को पीछे खींचते हैं, जबकि Thor Mjolnir या स्टॉर्म ब्रेकर को अपने एसगार्डियन पावर के साथ सीधे सीधे पकड़ता है। ये बात वीडियो से अनरिलेटेड थी, पर मैं ये फैक्ट आपके साथ शेयर करना चाहता था। पर फिर भी अगर मुझसे कोई डिटेल मिस हो गई हो या आपके पास कोई नया फैक्ट है इस वीडियो से रिलेटेड, तो प्लीज़ हमें कमेंट पर ज़रूर बताएं। साथ ही साथ आप मुझे ये बताएं कि Mjolnir को लेकर आपकी क्या थ्योरी है। साथ ही साथ मैं एक बार फिर कहना चाहूँगा कि CashKaro आपको लिटरली shopping करने का फ्री पैसा दे रहा है, तो अभी डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक को क्लिक करके साइन अप करें। ऊपर से लेटेस्ट सुपर न्यूज़ और ऑसम सुपर फैक्ट्स के लिए हमें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर फॉलो करना ना भूलें। हम हर जगह हैं। तो गाइज अगर आप अल्टीमेट Thor के Mjolnir के लिए Thor और थैनोस को आपस में लड़ते हुए देखना चाहते हैं तो मैं आपको हमारी अनवर्दी Thor कॉमिक सीरीज रिकमेंड करूंगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और ऐसे कई सारे सुपर कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you guys, this is Aman Sinha and you are super super peace.